नमस्कार दोस्तो यूटूब चैनल देशी कहानी स्टार पर आप सभी का हादिक स्वागत है सुरताओ आज के वीडियो में एक बहुती रोचक कहानी प्रस्तुत करने जा रहे हैं एक जाट और कुमार की कहानी है दोनों बहुती चतुर दिमाग वाले होते हैं और दोनों में बहुत बड़ी टकर हो जाती है कि दिमाग में मैं बड़ा या तू बड़ा यानि कि कुमार बड़ा या जाट बड़ा ऐसी टकर दोनों के मद्ध होती है तो चलिए स्रोताओ जानते हैं कि कैसे दोनों के मद्ध में अपनी अपनी चत्राई को लेकर के घमासान होता है एक समय की बात है एक गाउं में एक कुमार रहता था उसकी दोस्ती एक जाट से हो जाती है दोनों की दोस्ती बहुत अच्छी तरह से चल रही थी एक दिन कुमार की साधी का वक्त हो जाता है और साधी में वो जाट को नोता दे देता है जाट कुमार के नोते को देख करके उसकी साधी में समलित हो जाता है और उसकी सस्राल में जब जाता है तो देखता है कि कुमार को वधु के साथ साथ दहेज में एक सोने का कटोरा भी मिलता है जाट और कुमार कुमार की पतनी को वहाँ से विदा करके और उस सोने के कटोरे को लेकर के वापिस अपने घर पर आजाते हैं में दूद बरकर के जाट को पिलाने के लिए ले आई जाट उस कटोरे को देख करके उसकी तरफ गूरने लगा कि किस प्रकार से मुझे ये कटोरा चुराना है कुमार उसकी नदरों से तहचान गया क्योंकि कुमार भी बहुत बुद्धि मान था कि मेरे दोस्त के मन में अब जही चल रहा है कि इस कटोरे को कैसे चुराना है सोताओ खाना खापी करके दोनों सोजाते हैं कुमार अपनी खाट के उपर एक छींके में उसकी चाटोरे में पानी वरकर के रख देता है कि जैसे ही ये जाट इसको चुराएगा तो पानी फैल जाएगा और मुझे चेत हो जाएगा मैं इसी चूरी होने से बचा दूँगा लेकिन जाट भी बड़े दिमाग वाला था वो जैसे ही रात के वक्त उस कटोरे को चुराने के लिए गया तो उसने धीरे से उसमें उंगली डाल करके देखा कि पानी भरा हुआ है तब ही जाट बाहर जाता है और बहुत सार उस कटोरे को उतार करके और रात में ही एक तालाब में गाड करके आ जाता है सोताओ तालाब में गाड करके वो जाट पुने आकर के अपने बिस्तर में सो जाता है सुबह होते ही कुमार ने देखा कि सोने का कटोरा तो गयाव है तब ही उसकी नजर जाट पड़ पड़ी त तभी कुमार समझ गया कि ये जरूर ना जरूर उस कटोरे को किसी तालाब में गाड करके आया है क्योंकि इसके पेर पर कीचर लगा हुआ है वो एक कच्चा सूत लेकर उसके पेर का नापा ले लेता है और उन्हीं खोजों पर उसी तालाब की तरफ चल देता है जहां पर उसने उस कटोरे को गाड रखा था और उस कटोरे को वहां से उखाल करके वापिस अपने घर में ले आता है घर में आने के बाद में उसने जाट को बहुत अच्छा भोजन कराया तभी जाट कहने लगा कि सुनो कुमार भाई मैं यहाँ से अब जाना चाहता हूं तब ही कुमार कहने लगा कि बाई साथ एक दो दिन का समय और हमारे गर पर गतीत कर लीजिए उसके बाद में आप चले जाना ऐसी कोई बात नहीं है मैं भी मेरे गर में अकिला हैं मेरा भी आप से मन लगा रहेगा सोता उसाम के खाने के बाद में पुने कुमारे ने उसको उसी कटोरे में दूद लाकर की दिया तो जाट आश्चरे चकत रह गया और अपने मन में सोचने लगा कि इस कटोरे को तो मैंने चुरा लिया था ये कटोरा इसके पास उने कहां से आया तब ही वो बोलने लगा कि भाई इस कटोरे को तो मैंने रात को चुरा लिया था ये आपके पास में दूबारा कहां से आया तब ही कुमार ने सारी बात उस जाट को बता दी तब जाट कहने लगा कि आपके अंदर इतना दमाग है और मेरे अंदर भी इतना सारा दमाग है क्यों ना हम दोनों अपने दमाग का इस्तिमाल करके कोई अच्छा बिजनिस शुरू करने दोनों के बाद समझ में आ गई और दोनों किसी बिजनिस के बहाने से अपने घर से बाहर चले जाते हैं बाहर जाते वक्त दोनों ने एक सहर में जैसे ही प्रिवेस किया तो उन्हें सामे से एक अर्थी आती हुई दिखाई दी उस अर्थी को देखकरके दोनों ने अपना दमांग लगाया कि आज हमें इस अर्थी से ही पैसे लूटने हैं सुताओ अब आगे देखिए कि कैसे उन्होंने उस अर्थी से पैसे लोटे उस गाउं में एक सेट की मरत्यू हो गए थी सेट की चार पुत्र थे चार पुत्र उसको अपने कंदे पर लाकर समसान गाट में जला देते हैं जलाने के बाद में दूसरे दिन वो उस समसान गाट के पास में ही एक सुरंग बना लेते हैं और उस सुरंग में जाट का लड़का उस कुमार के लड़के को बंद कर देता है और उस सेट के गर पर जाकर कहने लगता है कि सुनो भाई मैं सुगन जाट हूँ मेरा नाम सुगन जाट है सेट जी कहाँ पर गया है तब ही उसके लड़कों ने जवाब दिया कि भाईया सेट जी को मरे तो आज दो दिन हो चुके हैं वो तो इस संसार से मर चुके हैं तब ही सुगन जाट कहने लगा कि भाईया ये तो बहुत बुरा हुआ है उन सेट जी पर मेरे 40.000 रुपे थे अब तो आपको ही वो 40.000 रुपे देने पड़ेंगे सेट जी के लड़के कहने लगे कि मैं कैसे मानूं कि उन्होंने आपसे 40.000 रुपे उधार लिये थे तब ही सुगन सेट कहने लगा कि आप अपने बही खाते में जाकर के चेक करिए वहाँ पर आपको मिल जाएंगे 40.000 रुपे का खाता उन्होंने अबस ही लिख रहा होगा सेट के लड़कों ने सारे बही खातों को खोल करके देखा लेकिन कहीं पर भी 40.000 रुपे उधारी के नहीं लिखे हुए थे तब ही सुगन जाट कहने लगा कि भाया अगर मेरे पैसे मेरी मेनत की कमाई के होंगे तो आप समसार गाट में चलिए आपने सेट जी को कहां पर जलाया है वो सेट जी की आत्मा आप से बोल देगी कि वास्ताव में इनसे मैंने 40.000 रुपे उधार लिये हैं चारों बेटों के बाद समझ में आ गई कि इसका पैसा अगर मेनत का होगा तो अवसी ही सेट जी बता देगे सेट जी के चारों गड़के उस जाट के साथ समसान गाट पर पहुँच जाते हैं वहाँ पर सुगन जाट आवाज लगाता है कि सुनो सेट जी मैंने आपको 40.000 रुपे दिये हैं वो बही खाते में नहीं मिल रहे और आपके बेटे मुझे उस पैसे को देने से इनकार कर रहे हैं आप इनको कह दीजी कि मैंने आपको 40.000 रुपे दिये हैं या नहीं दिये हैं तब ही उस सुरंग में जो कुमार बैठा था वो कहने लगा कि सुनो मेरे चारों पुत्रों इस सुगंजार से मैंने 40.000 रुपे उधार लिये थे और मैंने उनको वापिस नहीं लोटाया है इसलिए आप इन्हें 40.000 रुपे वापिस दे दो सेड़ जी के लड़कों ने जब ऐसी आवाज सुनी तो उन्हें 40.000 रुपे लोटाने पड़े और 40.000 रुपे उनको लेकर के जाट अपने मन में सोचे लगा कि कुमार को वहे रहने दिया जाना चाहिए और मैं 40.000 रुपे उनको लेकर के मैं अपने घर पर चला जाता हूँ इदर कुमार सोचने लगा कि 40.000 रुपे जाट को मिल गये होंगे और वो कभी भी मेरे पास में वापस नहीं आएगा वो उन पैसों को लेकर के अवस ही अपने घर पर चला जाएगा कुमार ने एक धमाग लगाया अपने पैरों में पहने के लिए और उन्होंने एक जोड़ी नई जूतियां खरी दी और सोट कट रास्ते से उसे पता था कि काउं करके हमारे गाउं का रास्ता है उससे सोट रास्ते से उस जाट से पहले ही जाकर के बैठ गया और जब उसने देखा कि जाट रुप्यों की पोटली को लेकर के आ रहा है तो एक जूति को तो उसने रास्ते में गरा दिया और दूसरी जूती को 500 मीटर दूरी पर आगे जाकर के गरा दिया और वही पर एक पेड़ के पीछे छुप जाता है जब जाट वहां से आया तो उसने देखा कि एक नई जूती गिरी हुई है लेकिन उसको उसने वही पर छोड़ दिया सोचने लगा कि मैं एक जूती का क्या करूँगा 500 मीटर आगे जाकर देखा तो दूसरी जूती भी उसे वहां पर पड़ी हुई दिखाए दी जाट सोचने लगा कि ये दोनों जूतीया एक ही है क्यों न इन जूतियों को ले लिया जाए जाट उस रुप्यों की पोटली को वही पर रख देता है और एक जूती को लेने के लिए पुने वापिस 500 मीटर की दूरी पर जैसे ही पहुंचता है तो कुमार उस पोटली को उठा करके वहां से अपने घर पर आजाता है जब जाट ने देखा कि यहाँ पर तो कोई रुप्यों की पोटली नहीं है तो वो सारी बात समझ जाता है कि कुमार ही इस पोटली को ले करके अपने घर पर गया होगा ऐसा मन में विचार करके जाट कुमार के घर की तरफ चल देता है उधर कुमार उन पैसों को अपने घर के आंगन में गाड करके और अपनी पतनी से कह देता है कि यहां पर जाट जरूर आएगा उसको मेरे बारे में बताना मत मैं कुए में जाकर के छुप जाता हूँ आप वहीं पर जाकर मुझे रोधी पानी दे दिया करो ऐसा कहकर के कुमार एक सूखे कुए में चुप जाता है उधर जाट कुमार के गर पर पहुँच कर कहने लगता है कि आपका पती कहां गया है आया नहीं क्या कुमारी कहने लगी कि मेरा पती तो आपके साथ में ही गया था ये प्रिशन तो आप से मुझे पूछना चाहिए था कि आप मेरे पती को कहां पर छोड़ करके आगे ये सवाल जब कुमारी ने जाट से बोले तो जाट को उन पर कुछ सक्ष हुआ और वो मन में सोचने लगा कि कोई न कोई गरवर अवस है अगर ऐसा होता तो इस कुमारी का मुझ उत्रा हुआ होता कुमार अवस ही यहाँ पर आया है जब वो कुमारी पानी लेने के लिए कुए पर जाती तो बगल में सूखे कुए में रोटियों को एक कपड़े में बांध करके उस कुमार के लिए डाल देती और बोटी यह लो आप रोटियां खा लो ये करम दो चार दिन चलता रहा फिर उस जाट को सक हुआ कि ये कुमारी पानी लेने के लिए जब जाती है तो अपने हाथ में कुछ लेकर के जाती है इसको देखना चाहिए जैसे ही कुमारी उस कुमार के लिए रोटियां लेकर के और कुए की तरफ गई तो जाट उसे छुप कर के देख लेता है कि कुमारी उस कुए में कुछ डाल रही है तब जाट समझ जाता है लगता है कि ये लो रोटियां खालो और उस कुए के अंदर रोटियां डाल देता है तभी कहने लगता है कि सुनो आपने मुझे जो पैसे दिये थे वो सभी खर्च हो गये अब जो आप पैसे लेकर के आये हैं उन्हें आप मुझे बता दो उन मेंसे कुछ पैसे निकाल करके मैं बजार से सामान खरीद करके लाऊंगी तब ही वो कुमार कहने लगा कि आपके पास में पैसे खतम हो चुके हैं तो जो आंगन में पैसे गड़े हुए हैं उन मेंसे हजार दो हजार अपने खर्चे के लिए पैसे निकाल लेना ये सारी बातों को वो जाट सुन लेता है क्योंकि वो तो कुमारी के बेस में जाटी तो था कुमारी जब रोटियां लेकर के उस कुमार के पास में पहुंचती है तो पीछे से वो जाट आगन में से सारे पैसे निकाल लेता है और उन सभी पैसों को वहां से ले जाकर अपने गर पर पहुंच जाता है उदर जब कुमारी कुमार के पास मैं रोटियां लेकर के पहुंचती है तो कुमार कहने लगता है कि अभी तो आप मुझे रोटियां दे करके गई हो इतनी जल्दी दोबारा कैसे आगई हो कुमारी कहने लगी कि आपको कोई गलत फैब में हुई है मैं तो पहली बारी आपको रोटिया देने के लिए आई हूँ इससे पहले मैं नहीं आई थी तब कुमार समझ गया कि जात ही उन रोटियों को मुझे दे करके गया है और उन पैसों का उन्होंने मुझे स्थान भी पूछ लिया है कि पैसे कहां पर गड़े हुए है इसलिए वो अपनी कुमारी से कहने लगता है कि मुझे इस कुए से जल्दी से जल्दी बाहर निकाल लिए वो जाट मुझे सारे पैसों के बारे में पूछ करके गया है और वो सभी पैसों को अपने घर पर अबस ही ले जाएगा कुमारे कुमार को जल्दी से उस कुए से बाहर निकाल लेती है वो दोनों घर पर पहुंचते हैं उससे पहले वो जाट उन पैसों को लेकर के अपने घर पर पहुँच जाता है तो ये थी सुरोताओ जाट और कुमार की चत्राए की कहानी दोनों का दमाग एक से बढ़कर एक था अब आप ही बताए कमेंट करके कि इन दोनों में से सबसे तेज दमाग किसका था जेहें जेवाराद